हेलो फ्रेंड्स, मैं रितु, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं शेयर कर रही हूँ फलाहारी अप्पे बनाने की रेसिपी और इन्हें हम समा के चावल और साबूदाने से बनाएंगे, जो कि बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी बनेगी। और साथ ही मैंने फलाहारी नारियल की चटनी भी बनाई है और इन्हें हम व्रत में भी खा सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं या breakfast के लिए भी इन्हें बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये अप्पे बनकर तैयार होते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी समा के चावल लिए हैं और जितनी मात्रा में मैंने समा के चावल लिए हैं उससे आधी मात्रा में मैंने यहाँ साबूदाने लिए हैं और साबूदानों को मैंने बिना भिगोए लिया है। अगर आपके पास में भिगोए हुए साबूदाने हैं तो आप वे भी ले सकते हैं, पर मैंने इसी तरह से इन्हें लिया है। इन्हें मैं मिक्सी में पीसकर इसका पाउडर बनाकर तैयार कर दूँगी। और समा के चावल को हमें दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह से धो लेना है और उसके बाद में हम इन्हें भी पीसकर इसका एक बैटर तैयार करेंगे। तो पहले हम साबूदाने को पीस लेते हैं। ये मैंने साबूदाने को पीसकर छान लिया है और इसका पाउडर बना लिया है। और समा के चावल को भी मैंने धोकर उसे मिक्सी में पीसकर इस तरह से इसका बैटर तैयार किया है। और इसमें मैंने सिर्फ दो से तीन टेबल स्पून पानी डाला था, इसमें ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। अब साबूदाने के पाउडर को भी हमें इसमें डाल लेना है और इसे भी एक बार मिक्सी में घुमा लेना है। अब ये मिक्सचर हमारा सूखा सूखा सा हो गया है। इसमें आधी कटोरी मैं यहाँ पर दही डाल रही हूँ और यहाँ पर हमें ताज़ा दही या फिर छाछ लेना है। ज़्यादा खट्टा दही या छाछ हमें इसमें नहीं डालना है। तो सारी चीज़ों को मैंने पीस कर तैयार कर दिया है और इसका ये इस तरह से लिक्विड बैटर बनाकर तैयार कर दिया है। और इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ दो से तीन टेबलस्पून पानी का यूज़ किया है और आधी कटोरी दही का। इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे और इसे हमें लगभग दस से बारह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देना है, ताकि साबूदाने और समा के चावल इसमें अच्छी तरह से फूल जाए। तो अभी हम इस बैटर को ढककर रख देते हैं और जब तक ये फूलता है तब तक हम बाकी तैयारियां कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम नारियल की चटनी बना देंगे। उसके लिए मैंने एक कटोरी डेसिकेटेड नारियल लिया है और एक कटोरी मैंने भुनी हुई मूंगफली के दाने को छिलके निकाल कर दिया है और एक कटोरी दही ले लिया है और दो हरी मिर्च और हरा धनिया दिया है। अब सारी चीज़ों को हमें एक ग्राइंडिंग जार में डालना है और इन्हें पीसकर तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये मैंने सभी को दरदरा सा पीस लिया है। तो इस तरह से पीसने के बाद में मैं इसमें एक कटोरी पानी डालूंगी। उसके पहले हमें इसमें स्वादानुसार नमक डाल लेना है। नमक आप पहले भी डाल सकते हो।
तो लगभग उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी इसमें पानी डाल दिया है। यदि आपका दही खट्टा कम है तो आप उसमें पानी की जगह और दही डालकर पी सकते हैं, या फिर दही ज़्यादा खट्टा है तो उसमें पानी डाल सकते हो। तो ये देखिए, इस तरह से हमने चटनी को बनाकर तैयार कर दिया है। अब इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे और इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर पतला कर देंगे। अब इसमें हम एक तड़का लगाएंगे। तो थोड़ा सा हमने तेल गरम किया है और उसमें दो लाल मिर्च डाली है और थोड़े से कड़ी पत्ता डालकर इसमें एक तड़का डाल दिया है, जिससे कि हमारी चटनी का टेस्ट और भी फ्लेवरफुल हो जाए। तो ये हमारी व्रत वाली नारियल की चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अब हम अप्पे बनाने की तैयारी कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं और आलू को मैंने छील कर दे दिया है और उसे इस तरह से ग्रेटर से ग्रेट कर दिया है। और यहाँ पर हमें आलूओं को इस तरह से ग्रेट कर कर ही देना है, जिससे कि आलू अच्छी तरह से हमारे अप्पे वाले बैटर में मिल जाए। तो अब लगभग दस से बारह मिनट ये हमारे अप्पे वाला बैटर ने रेस्ट कर लिया है। अब इसे हम एक बार मिक्स करेंगे और ये देखिए, पहले से ये हमारा बैटर थोड़ा ज़्यादा ठीक हो गया है। अब इस बैटर में हम कद्दूकस की हुई आलूओं को डाल लेंगे और अप्पे को थोड़ा चटपटा फ्लेवर देने के लिए हम इसके लिए एक तड़का बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ दो हरी मिर्च को बारीक काट कर दिया है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़े से कड़ी पत्ते को बारीक काट कर दिया है। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच तेल गरम कर दिया है और उसमें थोड़ा सा जीरा डाला है। अब इसमें हरी मिर्च और अदरक को डालकर फ्राई कर देना है और जब ये दोनों अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तब इसमें कड़ी पत्ते को डालकर इसे भी दो तीन सेकंड के लिए हमें फ्राई कर देना है। तो ये हमारा तड़का बनकर तैयार हो गया है। अब इसे भी हम इस बैटर में डाल लेंगे। और यदि आप इस नाश्ते को व्रत के बिना बना रहे हो तो आप इसमें प्याज को भी काट कर डाल सकते हो। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और स्वादानुसार इसमें हमें नमक डाल लेना है। समा के चावल का ये नाश्ता आप उपवास के बिना भी ज़रूर बनाएं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पोषक तत्वों से भरपूर होता है। मिलेट्स अनाज को हमारे खाने में हमें ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो ये बैटर हमारा थोड़ा अभी गाढ़ा लग रहा है, तो इसे हम थोड़ा सा पानी डालकर पतला कर देंगे। इस तरह से थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे मिक्स कर देंगे। और ये देखिए, कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें इसके लिए चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला हमें इसे नहीं करना है। तो ये बैटर हमारा अप्पे बनाने के लिए तैयार हो गया है। अब गैस पर अप्पे पैन को रखेंगे और गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। इसमें हम थोड़ा थोड़ा इसे ब्रश से इस तरह से ऑयल से ग्रीस कर देंगे। यहाँ पर मैं मूंगफली का ऑयल यूज़ कर रही हूँ, जो कि उपवास में खाया जाता है।
अब इस तरह से एक एक टेबल स्पून इसमें हमें अप्पे वाले बैटर को डाल देना है। मैंने इस नाश्ते को बनाने के लिए मूंगफली का ऑयल यूज़ किया है। यदि आप घी में इसे बनाना चाहते हो तो आप घी में भी बना सकते हो। और मैंने इस बैटर में बेकिंग सोडा बिल्कुल नहीं डाला है, क्योंकि हमने इसमें sabudana और दही डाला है, तो उससे ये बहुत अच्छे फूल जाएंगे और सॉफ्ट बनेंगे। अब इस तरह से डालने के बाद में इसे हमें ढक कर लगभग तीन से चार मिनट के लिए इसे पका लेना है। और इसे मैंने लो फ्लेम पर पकाया है। तो ये देखिए, जब इस तरह से थोड़ा सा ऊपर से ड्राई हो जाए तब हम इसे खोल लेंगे और इसके ऊपर एक एक दो दो बूंदे तेल की डाल लेंगे। आप बिना तेल डाले भी इन्हें पलट सकते हैं, पर इस तरह से जब हम थोड़ा थोड़ा इस पर तेल डाल देंगे तो ये दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से गोल्डन हो जाएगा। तो अब हम इनको पलट देंगे और ये देखिए कितनी आसानी से ये हमारे अप्पे पलट रहे हैं और ये अच्छी तरह से लाइट गोल्डन से हो गए हैं। यदि आप थोड़ा डार्क गोल्डन चाहते हो तो इसे थोड़ी देर के लिए मीडियम फ्लेम पे करके इसमें थोड़ा गोल्डन कलर आते तक रहने दीजिए। मैंने इन्हें पूरा लो फ्लेम पर पकाया है और इस तरह से हम सारे अप्पे को पलट देंगे और दूसरी साइड से भी इन्हें ढककर हमें दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। तो ये मैंने दो तीन मिनट के लिए दूसरी साइड से भी इन्हें पका लिया है और ये देखिए दूसरी साइड से भी इनका कलर गोल्डन हो गया है। अब इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे। आप इस बैटर को बनाकर रख लीजिए और जब भी अप्पे खाने हो तब इसे गरम-गरम बनाकर सर्व कर सकते हैं। इन्हें बनाकर ज़्यादा देर तक रखने से ये थोड़े कड़क हो जाएंगे और गरम-गरम ये बहुत ही सॉफ्ट अप्पे लगते हैं। इसलिए हो सके तो इन्हें गरम-गरम बनाकर ही खाइए। और ये अप्पे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होते हैं, तो इन्हें उपवास के बिना भी ज़रूर बनाएं। तो ये देखिए हमारे टेस्टी से अप्पे और साथ में फलाहारी नारियल की चटनी भी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। और मैंने मिक्स Daal Chawal से अप्पे बनाने का भी वीडियो डाला है, तो उसकी लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाली है, आप उसे भी एक बार ज़रूर देखिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ।